हेलो फ्रेंड, आज हम लोग राष्ट्रीय दिवस के बारे में जानेंगे। तो राष्ट्रीय दिवस के बारे में पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस यहाँ पे 28 फरवरी को मनाया जाता है। अगर हम 5 जनवरी की बात करें तो 5 जनवरी को गुरु गोविंद सिंह जयंती दिवस मनाया जाता है। 2 जून का तो कुछ विशेष दिन नहीं है और 14 मार्च का भी कोई विशेष दिन नहीं है। 15 मार्च का अगर हम बात करें तो 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस दिन प्रतिवर्ष खेल दिवस मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया जाता है। 22 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए कि 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। ठीक, उसके बाद 2 अक्टूबर को तो पता होगा गांधी जयंती मनाया जाता है। और 26 जुलाई, अगर हम 26 जुलाई की बात करें तो 26 जुलाई ऐसे कोई विशेष दिन नहीं होता है, लेकिन फिर भी आ, कोई दिवस होगा जो महत्वपूर्ण फिलहाल यहाँ पे नहीं है 26 जुलाई का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दिन कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो 2 दिसंबर हो जाएगा कंप्यूटर साक्षरता दिवस। अगर हम 1 दिसंबर की बात करें तो 1 दिसंबर को मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस, विश्व एड्स दिवस। ठीक, और अगर हम 4 दिसंबर, 4 दिसंबर की अगर हम बात करें तो 4 दिसंबर को मनाया जाता है नौसेना दिवस। 4 दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। और अगर हम 10 दिसंबर की बात करें तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है विश्व मानवाधिकार दिवस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो एक बार फिर से बता रहे हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को। निम्नलिखित में से किस दिन प्रतिवर्ष खेल दिवस मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को। कौन सा दिन कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो कंप्यूटर साक्षरता दिवस जो मनाया जाता है तो वो 2 दिसंबर मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा दिन केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस की अगर हम बात करें तो ये मनाया जाता है 24 फरवरी को, और आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगर हम 26 जनवरी की बात करें तो 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। और अगर हम 28 फरवरी की बात करें तो 28 फरवरी को विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। ठीक है, और अगर हम 20 मार्च की बात करें तो 20 मार्च को कोई भी दिन नहीं मनाया जाता है, लेकिन हाँ 21 मार्च की अगर हम बात करें तो विश्व वन दिवस 21 मार्च को, लेकिन यहाँ 20 मार्च है। ठीक है, ये आगे क्वेश्चन देखते हैं। विश्व हिंदी सॉरी हिंदी दिवस के रूप में जो मनाया जाता है वो क्या मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस जो मनाया जाता है 14 सितंबर को मनाया जाता है। हिंदी दिवस 14 सितंबर को। 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। और अगर 27 सितंबर की बात करें तो 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और 3 दिसंबर को तो वैसे कोई स्पेशल दिन नहीं होता है, लेकिन अगर बात करें 4 दिसंबर का तो नौ सेना दिवस मनाया जाता है और 1 दिसंबर को मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस, लेकिन 3 दिसंबर यहाँ पे कुछ नहीं मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो शिक्षक दिवस मनाया जाता है वो 5 सितंबर को मनाया जाता है, 5 सितंबर को शिक्षक दिवस, ठीक है। और अगर हम 27 सितंबर की बात करें तो 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और अगर हम 8 सितंबर की बात करें तो 8 सितंबर को क्या मनाया जाएगा? 8 सितंबर को नहीं कुछ मनाया जाएगा, लेकिन हाँ अगर हम अगर हम 8 सितंबर की बात करें तो क्या मनाना चाहिए? विश्व साक्षरता दिवस मनाया जा सकता है। 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया जाता है। अब 16 अक्टूबर रही तो 16 अक्टूबर को क्या मनाया जाएगा? तो 16 अक्टूबर को अगर बात करें तो विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाएगा। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो यहाँ पे शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन था। ये शिक्षक दिवस 5 सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसान दिवस, किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा किसान दिवस को अगर देखा जाए तो ये आ, इसको कृषक दिवस भी कहते हैं, ठीक है। और ये 23 दिसंबर को मनाया जाता है, 23 दिसंबर को कृषक दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें 1 जुलाई को, तो 1 जुलाई को कौन सा दिवस मनाया जाता है? यहाँ पे 1 जुलाई है तो 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। अब 4 दिसंबर की अगर हम बात करें तो 4 दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपको बता दें 4 दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। उसी तरह से 18 दिसंबर है तो 18 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया जाता है। और 23 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? 23 दिसंबर को भी मैंने बताया किसान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, चिकित्सक दिवस किस दिन मनाया जाता है? आंसर है आपका 1 जुलाई को। चिकित्सक दिवस जो मनाया जाता है 1 जुलाई को मनाया जाता है। अगर हम अप्रैल की बात करें, फर्स्ट अप्रैल, यहाँ पे लिखा हुआ है पहला अप्रैल। अगर हम 1 अप्रैल की बात करें तो आप बताएंगे 1 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? तो 1 अप्रैल को ऐसा कोई भी दिवस नहीं मनाया जाता है। लेकिन अगर हम 2 अप्रैल की बात करें, अगर हम 2 अप्रैल की बात करें तो 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। लेकिन हाँ 1 मई को यहाँ बताइए क्या मनाया जाता है? तो 1 मई को ऐसे तो मजदूर दिवस मनाया जाता है, आप लोग को पता होना चाहिए, बहुत ही आस-, आसान है। जिसको कि अब ये यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि कैसा, राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय 1 मई को, तो यहाँ अंतर्राष्ट्रीय। और मजदूर को श्रमिक दिवस भी कहा जाता है, श्रमिक दिवस, ठीक है। यानी कि आप बोल सकते हैं 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस या मजदूर दिवस मनाया जाता है, ठीक है।
और पाँच जून है, ठीक है। तो अब बताइए पाँच जून को क्या मनाया जाएगा? अभी मैंने बताया पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और अभी चिकित्सक दिवस की तो बात कर ही दिए, चिकित्सक दिवस कब मनाया जाता है? तो एक जुलाई को चिकित्सक दिवस मनाया जाता है। कैसा? राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस, ठीक है, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस एक जुलाई को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नौसेना दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो नौसेना दिवस की अगर हम बात करें तो किस दिन मनाया जाता है? तो नौसेना दिवस चार दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। अगर हम नौसेना दिवस की बात करें तो ये चार दिसंबर को मनाया जाता है। और एक जनवरी, एक जनवरी को क्या मनाया जाता है? तो एक जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाया जाता है। अगर हम पंद्रह जनवरी की बात करें तो पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। अब रही यहाँ पे बात आठ अप्रैल की, तो आठ अप्रैल को क्या मनाया जाता है? ठीक है, तो आठ अप्रैल को कुछ नहीं मनाया जाता है, लेकिन हाँ सात अप्रैल की अगर बात करता है यहाँ पे तो विश्व स्वास्थ्य दिवस यहाँ मना सकते थे सात अप्रैल को। आठ अप्रैल को कोई भी महत्वपूर्ण तिथि नहीं है, ठीक। ऐसे तिथि तो होगी कोई ना कोई, लेकिन वो हमारे एग्जाम के पर्पज से इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है? ठीक है, तो राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में जो मनाया जाता है ये उन्नीस नवंबर आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। अगर हम दो अक्टूबर की बात करें तो दो अक्टूबर को क्या मनाते हैं? तो दो अक्टूबर को हम मनाते हैं गांधी जयंती मनाते हैं दो अक्टूबर को। चौदह नवंबर, ठीक है, अब यहाँ पे आ गया चौदह नवंबर। चौदह नवंबर को क्या मनाते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, हर बच्चा मनाता है इसको। चौदह नवंबर को बाल दिवस, यानी कि बच्चों का दिवस होता है। राष्ट्रीय एकता दिवस उन्नीस नवंबर को मनाते हैं। तेईस दिसंबर, अगर यहाँ तेईस दिसंबर की बात करें, तेईस दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो तेईस दिसंबर को किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो तेईस दिसंबर को, ठीक। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? ठीक है, तो आंसर होगा इसका ग्यारह मई, ग्यारह मई को मनाया जाता है, ठीक है। अगर हम ग्यारह जुलाई की बात करें तो ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस, ठीक। इक्कीस अगस्त कोई महत्वपूर्ण दिवस नहीं है और उनतीस मई भी कोई महत्वपूर्ण दिवस नहीं है। यहाँ पे राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस की बात कर रहा था तो आंसर देंगे ग्यारह मई। ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बारह नंबर, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? अल्पसंख्यक अधिकार दिवस अठारह दिसंबर, आंसर होगा अठारह दिसंबर। और अगर हम बात करें दस दिसंबर का, तो दस दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाते हैं और एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाते हैं, लेकिन सात सितंबर को कोई महत्वपूर्ण दिवस नहीं मनाया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में राष्ट्रीय विधि दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है? विधि दिवस, आपको यहाँ बताना है विधि दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो आंसर होगा आपका 26 नवंबर, आंसर हो जाएगा आपका 26 नवंबर को। 15 अगस्त को तो पता ही होगा स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, और 26 जनवरी को तो पता ही होगा गणतंत्र दिवस मनाते हैं। 26 मई को क्या मनाते हैं? तो 26 मई को कोई भी दिवस स्पेशल दिवस नहीं मनाया जाता है, ठीक है। 26 मई को कोई भी दिवस नहीं है यहाँ पे, ठीक। चलिए, कौन सा दिन डायबिटीज दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो डायबिटीज दिवस के रूप में कौन सा दिन मनाया जाता है? 14 नवंबर को। आंसर हो जाएगा आपका 14 नवंबर, ठीक है। 14 फरवरी को क्या मनाते हैं? 14 फरवरी को वैलेंटाइन दिवस मनाते हैं, ठीक है। और रही बात 14 सितंबर को तो विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। अब रही बात 14 मई को, ठीक है, तो 14 मई को क्या मनाया जाता है? तो 14 मई को विश्व प्रवासी दिवस मनाया जाता है। 14 मई को विश्व प्रवासी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, शहीद दिवस कब मनाया जाता है? शहीद दिवस, तो शहीद दिवस तो 30 जनवरी को मनाया जाता है, 15 जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है, और 1 जनवरी को क्या बताया गया था? 1 जनवरी को सबसे पहले ही मैंने क्वेश्चन किया था, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार दिवस मनाया जाता है। और 9 जनवरी को क्या मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है 9 जनवरी को, ठीक है। शहीद दिवस है 30 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्नलिखित में से कौन सा दिन संचायक दिवस के रूप में मनाया जाता है? संचायक दिवस 15 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो 11 मई को क्या मनाया जाता है? तो 11 मई की अगर हम बात करें तो 11 मई को राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 11 जुलाई को क्या मनाया जाता है? मैंने बताया पिछले पिछले समय में जस्ट बताया है, 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। 12 नवंबर, 12 नवंबर को राश-, राजकीय या राष्ट्रीय पक्षी दिवस कुछ ऐसा मनाया जाता है, ठीक है। 12 नवंबर को राष्ट्रीय, राजकीय तो राज के स्तर पर होगा, राष्ट्रीय समझिए, राष्ट्रीय पक्षी दिवस 12 नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका 15 सितंबर संचायिका दिवस, ठीक है। नेक्स्ट है, सामाजिक अधिकारिता स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका 20 मार्च को, 20 मार्च को मनाया जाता है। तो 18 मार्च को क्या मनाया जाता है? 18 मार्च को क्या मनाया जाता है? आयुध निर्माण दिवस, यानी कि भारत में, और विश्व विकलांग दिवस, ठीक है, 18 मार्च को मनाया जाता है, ठीक। तो सामाजिक अधिकारिता स्मृति दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं हम 20 मार्च को, ठीक। लेकिन यहाँ पे अगर 21 मार्च की बात करें तो 21 मार्च को बहुत सारा दिवस है, ठीक है। रंगभेद उन्मूलन हेतु अंतर्राष्ट्रीय दिवस भी मनाया जाता है, विश्व वानिकी दिवस, विश्व कविता दिवस, बहुत सारा दिवस है। वानिकी दिवस याद रखना है, यहाँ भी इंपॉर्टेंट ये आपका, ठीक है। अगला है आतंकवाद विरोध दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आतंकवाद विरोध दिवस, ठीक है, 21 मई को मनाया जाता है। आंसर होगा आपका 21 मई, ठीक है। 30 जनवरी को तो शहीद दिवस मनाया जाता है, पता ही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 7 सितंबर को, 7 सितंबर को अगर बात करें तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। और अगर हम भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है की बात करें तो आंसर हो जाएगा आपका 20 नंबर का आंसर क्या होना चाहिए बताइए। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, 24 दिसंबर, दिसंबर 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 31 मई को जो मनाया जाता है क्या मनाया जाता है? तो एंटी टोबैको डे मनाया जाता है। एंटी टोबैको डे क्या होता है? एंटी टोबैको डे विश्व तंबाकू निषेध दिवस होता है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस, ठीक है। अब यहाँ है मदर्स डे, ठीक है, तो मदर्स डे कब मनाया जाता है? तो मदर्स डे मनाया जाता है 12 मई को, ठीक है, 12 मई को। और अगर फादर्स डे की बात करें तो फादर्स डे कब मनाया जाता है? तो फादर्स डे आपका मनाया जाता है 16 जून को, 16 जून को फादर्स डे मनाया जाता है, 16 जून हो जाएगा आंसर इसका। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर सॉरी टीचर्स डे की बात करें तो टीचर्स डे कब मनाया जाता है? टीचर्स डे मनाया जाता है 5 सितंबर को, 5 सितंबर को टीचर्स डे मनाया जाता है। तो यहाँ पे एंटी टोबैको डे का मतलब हो गया विश्व तंबाकू निषेध, 31 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 23 जनवरी को निम्नलिखित में से किसका जन्म दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो 23 जनवरी को किसका जन्मदिन मनाया जाता है? तो आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस जी का, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष प्रतिवर्ष किसकी स्मृति में 13 फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है? तो अभी मैंने ये क्वेश्चन कहीं पढ़ा था ऊपर में कि ये जो है ना 13 फरवरी को महिला दिवस सरोजनी नायडू डे के दिवस में मनाया जाता है, सरोजनी नायडू डे, ठीक, सरोजनी नायडू की दिवस के रूप में 13 फरवरी को महिला दिवस सरोजनी नायडू का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। लगता है वीडियो काफी लंबा हो जाएगा और हमको दो पार्ट में इसको करना पड़ेगा क्योंकि सारे क्वेश्चन को समझा समझा के बताना पड़ रहा है। चलिए देखते हैं।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 25 जनवरी को। 15 जनवरी को तो थल सेना दिवस मनाते हैं। 15 फरवरी और 25 फरवरी ये दोनों दिवस के रूप में इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ऊर्जा पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? ठीक है, तो आंसर होगा आपका सी नंबर, 14 दिसंबर को। ठीक है, अब समझिएगा 14 दिसंबर को जो मनाया जाता है तो 14 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? ठीक है, तो 14 दिसंबर, ठीक, 14 नवंबर को तो बाल दिवस मनाया जाता है। ठीक, 24 नवंबर और 24 दिसंबर, ठीक है, तो 24 नवंबर 24 दिसंबर कोई भी तिथि महत्वपूर्ण नहीं मनाया जाता। 15 जनवरी किस रूप में मनाया जाता है? तो 15 जनवरी को क्या मनाते हैं? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका सेना दिवस। ठीक है, सेना दिवस मनाते हैं 15 जनवरी को। ठीक है, 20 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ठीक, क्वेश्चन नंबर 27 का बात करें तो बताइए 20 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? ठीक है, सद्भावना दिवस। ठीक, तंबाकू निषेध दिवस कब बताए? 31 मई को बताएं। पृथ्वी दिवस कब मनाते हैं? 22 मार्च को शायद। चलिए 23 मार्च को किसकी शहीद होने की याद में शहीद दिवस मनाया जाता है? ठीक है, तो 23 मार्च को जो दिया गया था 1931 या 30 में, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव, ठीक है, इन लोगों को फांसी पे चढ़ाया गया था, इसलिए 23 मार्च को इन्हीं का शहीद दिवस मनाते हैं। ठीक, तो चलिए आज इतना ही रखते हैं 28 तक part -1 में, पार्ट 2 में इसको क्लियर करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाने के बाद आ, पसंद नहीं किया जाता है, अधिकतर लोगों का कहना है कि बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। तो आज इतना ही, नेक्स्ट क्लास में आगे इसको बनाएंगे, आ, पूरा करेंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो भी हमसे जुड़े हुए हैं वो इसको थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा, कमेंट जो भी दिक्कत हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और सब ठीक है, चलिए धन्यवाद।